हे गाइस, कैसे हो आप सभी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel agree update में। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे Sam Higginbottom University of Agricultural Technology and Sciences. हाँ जी, ये बात कर रहे हैं हम shuats की। shuats allahabad नैनी में सिचुएटेड एक एग्रीकल्चरल कॉलेज है। एग्रीकल्चर के साथ साथ यहाँ पे बहुत सारे कोर्सेज में, नर्सिंग वगैरह में, हर चीज़ में पढ़ाई होती है, लेकिन मैं इस वीडियो में स्पेशली एग्रीकल्चर की बात करूंगा, वो भी बीएससी, एमएससी और पीएचडी के लिए, ठीक है, एग्रीकल्चर की। सो गाइस, इस कॉलेज में एक बड़ा प्रॉफिट आपको ये है, कॉलेज आप ये आईसीआर की डीम्ड यूनिवर्सिटी है। आप इसे डीम्ड बोलो, सेमी गवर्नमेंट बोलो या फिर प्राइवेट बोलो, आपका जो भी कंफ्यूजन होगा वो मैं आपको इस वीडियो में आपके सारे कंफ्यूजन को दूर करने वाला हूँ। साथ में इस यूनिवर्सिटी के एडमिशन प्रोसेस के बारे में बताने वाला हूँ और उससे रिलेटेड पूरी इन्फॉर्मेशन, पूरी ए टू जेड प्रोसेस इस यूनिवर्सिटी से, shuats से रिलेटेड मैं आपको पूरी ए टू जेड प्रोसेस समझाने वाला हूँ। सो गाइस, कैसे एडमिशन लेना है आपको वो चीज़ पे बात करेंगे, साथ में और बहुत सारी चीज़ें हम यहाँ पे देखेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं, shuats दो हज़ार इक्कीस का एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज हो चुका है, कैसे अप्लाई करना है, कितनी टोटल सीट है, क्या क्या रिकमेंडेशन है, क्या क्राइटेरिया है और क्या चीज़ यहाँ पे आपके एडमिशन के लिए मायने रखती है और क्या सिलेबस एग्जाम से related A to Z process हम बात करेंगे। सो गाइस, चलिए सबसे पहले हम यहाँ पे स्टार्ट कर लेते हैं। आपको बता दूं, कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर की केवल हम बात करेंगे। यहाँ पे जो नैनी एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट है जिसमें B S C A G, M S C A जी के लिए एडमिशन होता है। केवल हम इस स्टूडियो में एग्रीकल्चर के लिए बात करेंगे। ये भी अपने ग्रीन रिवोल्यूशन के टाइम से इंडिया के आ, सभी इंपॉर्टेंट रिवोल्यूशन में काम आया यूनिवर्सिटी। लाइक आपको पता होगा पंतनगर की तरह यहाँ भी बहुत पहले से एग्रीकल्चरल एजुकेशन, एग्रीकल्चरल फार्मिंग वगैरह पे ध्यान दिया गया है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो बहुत पहले की और बहुत ही काफ़ी ओल्ड यूनिवर्सिटी है, जिस वजह से आई सी आर ने इसको अपना एक्रेडिएशन दिया हुआ है। और ये कब तक एक्रेडिएशन है, इन सब से रिलेटेड हम पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में समझाने वाले हैं। So guys, admission form release हो चुके हैं और एक बात, कैसे आपको अप्लाई करना है वो चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। साथ में टोटल सीटें कितनी है, आई सी आर की सीटें कितनी है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स को देख लेते हैं, आपका इंपॉर्टेंट डेट्स क्या रहेगा एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए, ठीक है। तो जो यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो एक मार्च से स्टार्ट है और जो आपका ऑफलाइन, यहाँ पे ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड में फॉर्म अप्लाई होता है। लाइक कुछ बच्चे होंगे जो इलाहाबाद के आसपास के होंगे, नैनी वगैरह के, या फिर तो वो लोग offline form sale university counter से ले सकते हैं एक अप्रैल से, ठीक है। और कितना एग्जामिनेशन फ़ी है उसकी भी चर्चा करेंगे इस वीडियो में। पहले हम यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप देख लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स को। तो जो लास्ट डेट है एंट्रेंस एग्जाम्स आप बारह जून है, यानी कि बारह जून तक आप लोग यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद जो आपका एडमिट कार्ड आएगा, एडमिट कार्ड आपका यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल साइट पे W W dot shuats dot education dot in पे अट्ठारह जून से पब्लिश हो जाएगा और जो आपका एग्जाम्स होगा वो एग्जाम्स यहाँ पे तीस जून को रखा गया है अंडर ग्रेजुएट कोर्स के लिए और पोस्ट ग्रेजुएट के लिए भी तीस जून को, बस टाइमिंग चेंज है। तीस जून को नौ से ग्यारह यहाँ पे यूजी यानी कि बीएससी वगैरह के लिए एडमिशन एग्जाम होगा। उसके बाद तीस जून को ही दो बजे से चार बजे तक यहाँ पे पीजी कोर्स में एडमिशन होगा। उसके बाद एमएड वगैरह भी है, आप लोग उसको देख लीजिएगा प्रॉस्पेक्टस डाउनलोड करके। उसके बाद ये फॉर्मेट रहेगा आपका ऑफलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म के लिए, तो ऑफलाइन से अच्छा है आप ऑनलाइन ही भर दो, ठीक है, क्योंकि ऑफलाइन में आपको फिर बाद में पोस्ट करना पड़ेगा, उससे ज़्यादा अच्छे ज़्यादा सुटेबल रहेगा कि आप ऑनलाइन भर दो, ठीक है। बस बात कर लेते हैं यहाँ पे एडमिशन फ़ी की, जो सेमेस्टर वाइज फीस है उसकी, क्योंकि बहुत लोग को प्रॉब्लम्स आती है यहाँ के फ़ी पे करने में, तो उस एडमिशन लेने फॉर्म अप्लाई करने से पहले आप लोग को यहाँ पे एक बार फ़ी जान लेना अति आवश्यक है। तो फ़ी क्या है यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, काफ़ी ज़्यादा फ़ी है और क्यों है इसका भी रीज़न मैं आपको बताने वाला हूँ। गाइस मैं आपको बता दूँ, आप इसको पूरी तरीके से प्राइवेट भी मान सकते हो और ये क्रिश्चियन माइनॉरिटी का कॉलेज है। क्रिश्चियन माइनॉरिटी का मतलब यहाँ पे कि यहाँ पे आधे से अधिक जनसंख्या बच्चों की या टीचरों की वो क्रिश्चियन की है, ठीक है। तो फीस की बात कर लेते हैं। फीस मैं आपको पहले बताऊंगा बीएससी एजी के लिए, जिसकी मैं स्पेशली बात कर रहा हूँ। तो बीएससी एजी का जो सेमेस्टर वाइज फीस है वो है फिफ्टी वन थाउजेंड पर सेमेस्टर, यानी कि टोटल आपका एक साल में एक लाख दो हज़ार रुपये, यानी कि फिफ्टी वन थाउजेंड वो छः महीने का फीस है। तो एक साल में दो सेमेस्टर होते हैं, आपका चार साल का कोर्स है, आठ सेमेस्टर होंगे, तो इस हिसाब से आपका फीस हो गया इक्यावन हज़ार रुपये पर सेमेस्टर, ठीक है, एक्सक्लूडिंग हॉस्टल में सिक्योरिटी। इसमें आपका हॉस्टल में सिक्योरिटी ये सब नहीं है, ठीक है। आपको यहाँ पे one time security fees deposit करनी पड़ती है सेकंड सेमेस्टर में पाँच हज़ार रुपये। तो वो चीज़ यहाँ पे सेम चीज़ सेम कोर्स में B S C horticulture, forestry, community science, food nutrition में सत्तर हज़ार रुपये और सब में पचास हज़ार, और फूड टेक में पचास हज़ार रुपये सेमेस्टर, एनिमल हस्बेंड्री डेयरी में बी एस सी में छियालीस हज़ार, कंप्यूटर साइंस में इकतीस हज़ार और बी एस सी में सत्तर हज़ार सेवनटीन थाउजेंड। उसके बाद बायोटेक्नोलॉजी में उनतालीस हज़ार रुपये। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ये एप्लीकेशन फ़ी के साथ साथ यहाँ पे प्रोफेशनल फ़ी है कॉलेज की पढ़ाई के लिए, तो काफ़ी ज़्यादा फीस है। बट यहाँ पे एक फ़ायदा है आपको, यहाँ पे आपको रिटर्न हो जाती है पैसे, या फिर आप अपना पैसे को यानी कि अपने एग्जामिनेशन जो आपका फ़ी होगा सेमेस्टर का उसमें कंसेशन करा सकते हो। कंसेशन कराने पे आपको स्कॉलरशिप नहीं मिलती है, लेकिन अगर कंसेशन नहीं कराते हो तो आपको वहाँ पे स्कॉलरशिप मिलती है। फॉरेन कैंडिडेट्स की बात करें तो फॉरेन कैंडिडेट्स जो N R I sponsored candidates होते हैं उनके लिए पाँच हज़ार डॉलर पर ईयर यहाँ पे यूजी प्रोग्राम्स की फ़ी है। जैसे आप यहाँ देख लीजिएगा, यहाँ पे साफ साफ मेंशन किया for N R I sponsor students for fee all U G programs will be five thousand dollar per year. Same thing बात करते हैं एम एस सी एजी की, जिसमें एग्रोनॉमी जी पी बी, हॉर्टिकल्चर और soil science, plant pathology, entomology, soil science, इन सभी की कोर्स की फ़ी है इक्यावन हज़ार रुपये पर सेमेस्टर। टोटल चार साल का कोर्स होता है और इक्यावन हज़ार रुपये पर सेमेस्टर फी है। बात करें M S C agricultural economics, agricultural extension की, तो वहाँ पे फोर्टी वन थाउजेंड फ़ी है और टेन थाउजेंड आपका बाद में यहाँ पर रिटर्न कर दिया जाएगा आपको। जो फाइव थाउजेंड इंक्लूड किया जाता है आपका one time security fee. Guys same thing यहाँ पे अगर बात करें हॉस्टल फी की, तो क्योंकि बहुत लोग हॉस्टल फी को पूछते हैं, तो जो मेन हॉस्टल है यानी कि मेन का हॉस्टल बॉयज़ हॉस्टल है और यूजी पीजी का वहाँ पे ओल्ड हॉस्टल है सत्ताईस हज़ार रुपये पर ईयर का। और उसके बाद न्यू हॉस्टल है, यहाँ पे आप लोग आपको दो लोगों को रहना पड़ेगा हॉस्टल में, डबल सीटेड है, इसमें पच्चीस हज़ार रुपये है। उसके बाद फोर सीटेड में बाईस हज़ार रुपये लगेंगे। अब मल्टीपल सीटेड में चौदह हज़ार रुपये, ठीक है, जिसमें बहुत सारे लोग एक साथ रहते हैं उसमें चौदह हज़ार रुपये लगेगा। अब आप एक रूम में चार लोग रहोगे तो बाईस हज़ार रुपये एक साल का, और एक रूम में दो लोग रहोगे सत्ताईस हज़ार रुपये। सेम थिंग बात करते हैं गर्ल्स हॉस्टल का, यूजी पीजी और इंटरनेशनल हॉस्टल के लिए, तो वहाँ भी सेम बाईस हज़ार डबल सीटेड, सत्रह हज़ार फोर सीटेड और मल्टीपल के लिए ग्यारह हज़ार। गाइस बात कर लेते हैं ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए, तो ओबीसी गर्ल्स हॉस्टल में बारह हज़ार रुपये पर ईयर का यहाँ पे आपका हॉस्टल है पीजी का। ओबीसी बैकग्राउंड कैंडिडेट्स के लिए स्पेशली ये ओबीसी हॉस्टल फॉर वुमन के लिए है। और मेस फैसिलिटी में देखा जाए तो मेस फैसिलिटी में यहाँ पे आपका जो मेस का खाना होगा वो उसका फीस आपको अलग से चार्ज देना पड़ेगा। दो हज़ार रुपये पर ये मंथ है वेजिटेरियंस के लिए, तीन हज़ार रुपये पर मंथ है नॉन वेजिटेरियन फूड के लिए। आपके बेसिस पे, आपके रिक्वायरमेंट पे ये डिपेंड करता है। गाइस अब बात करते हैं specially total number of seats की, कितनी यहाँ पे सीटें हैं और कितनी सीटें आईसीआर की हैं, कितनी सीटें यहाँ पे खुद की हैं। तो गाइस बात करते हैं पहले बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर के लिए, तो एग्रीकल्चर में टोटल सीट है आपकी तीन सौ सीटें, ठीक है। हॉर्टिकल्चर में एक सौ बीस, एग्रीकल्चर में तीन सौ सीट है, हॉर्टिकल्चर में एक सौ बीस, जिसमें कि पचास परसेंट सीट रिजर्व रहती है आईसीआर कैंडिडेट्स के लिए। यहाँ पे हर साल आईसीआर के थ्रू भी यहाँ पे एडमिशन होता है, बट लास्ट ईयर यहाँ पे एडमिशन आईसीआर का जो सीट था उसको भी इन्होंने खुद ही फिलअप कर दिया था, ठीक है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, आप इसको ध्यान दीजिएगा। तो जो SHUATS की टोटल सीट है वो दो सौ पचपन है, पैंतालीस सीट यहाँ पे आईसीआर की है। सो गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ये पैंतालीस सीट यहाँ पे आईसीआर की है। उसके बाद हम बात करते हैं बीएससी हॉर्टिकल्चर के लिए, तो बीएससी हॉर्टिकल्चर में अट्ठारह सीटें आईसीआर की हैं, एक सौ दो सीटें SHUATS की, जिसमें टोटल सीट बनती है एक सौ बीस। ड्यूरेशन है टाइम आठ सेमेस्टर का कोर्स है। अगर आप ten plus two P C M, P C B और पीसीएमबी और आपका एंटर एग्रीकल्चर से रहा हो तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। बीएससी हॉर्टिकल्चर हॉर्टिकल्चर की एक सौ बीस सीटें, बीएससी फॉरेस्ट्री की साठ सीटें जिसमें नौ सीटें आईसीआर से आती हैं, इक्यावन सीटें SHUATS के सेल्फ एंट्रेंस एग्जाम से। बीएससी कम्युनिटी साइंस की टोटल साठ सीटें हैं, नौ सीटें आईसीआर से, इक्यावन सीटें यहाँ पे SHUATS से, ठीक है। बीएससी फूड न्यूट्रिशन की देख लीजिए चालीस सीटें, बीएससी एनिमल हस्बेंड्री की साठ सीटें हैं, बीएससी एमएससी इकोनॉमी की साठ सीटें हैं जिसमें पंद्रह सीटें आईसीआर की हैं, एमएससी हॉर्टिकल्चर की दस सीटें हैं। ऐसे ऐसे करके यहाँ पे सीट आईसीआर की भी डिवाइडेड है सभी कोर्सों में। तो गाइस ये एक बहुत बड़ा मुद्दा बनता है आज के समय में एग्रीकल्चर कोर्स में एडमिशन लेने के लिए कि आप किसी भी आईसीआर एक्रेडिएशन कॉलेज से पढ़े होने चाहिए। तो ये एक इन सभी मानकों पे खरा उतरता है कॉलेज, तो आप लोग यहाँ पे अप्लाई फॉर्म के लिए कर सकते हो अगर आपका इंटर एग्रीकल्चर बायो मैथ से रहा हो तो, ठीक है। एग्जामिनेशन सेंटर की बात पहले बात कर लेते हैं आपको कितना फी है यहाँ पे। तो जो एप्लीकेशन फीस, एप्लीकेशन चार्ज है ऑल अंडर ग्रेजुएट कोर्स के लिए पंद्रह सौ रुपये है, ऑल पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स के लिए भी पंद्रह सौ रुपये है, बी एड के लिए पंद्रह सौ है, all P G programmes B Ed के लिए पंद्रह सौ रुपये है। यानी कि टोटल जितना भी आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरा जाएगा सारी की सारी फीस से पंद्रह सौ रुपये, बट वहाँ पे आपका कोड चेंज रहेगा। लाइक you जी की कोड एक है जीरो वन, पी जी का कोड जीरो थ्री है, तो ऐसे आप अपने कोर्स का कोड देख लीजिएगा। सेम थिंग यहाँ भी है, कोर्स नंबर कोड दिया गया है और कितने एकेडमिक प्रोग्राम्स की आपकी यहाँ पे सीट डिवाइडेड है, कितना टाइम ड्यूरेशन है वहाँ पे। गाइस अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर्स को, जो आपको मेन चीज़ मैं बताने वाला हूँ वो चीज़ आप लोग यहाँ पे देख लीजिएगा। सबसे पहले बात करें एडमिशन पॉलिसी क्या है, तो एडमिशन पॉलिसी है कि आप यहाँ पे एग्जाम्स के थ्रू एडमिशन ले सकते हो, जिसमें आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरना होगा, प्रॉस्पेक्टस डाउनलोड कर लीजिएगा, वहाँ से आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी क्या चीज़ कैसे है, और आप बारह जून तक यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद फॉरेन कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे पचास परसेंट सीट रिजर्व रहती है। दोस्तों आपको एक बात बता दूं, टोटल सौ परसेंट सीट का पचास परसेंट सीट यहाँ पे क्रिश्चियन माइनॉरिटी के लिए, क्रिश्चियन कम्युनिटी के लिए रिजर्व रहता है। यानी कि टोटल तीन सौ सीट बी एस सी एग्रीकल्चर की, तो उसमें एक सौ पचास सीट क्रिश्चियन लोगों के लिए रिजर्व है, वो फॉरेन हो या फिर इंडियन। और एक बात और, ये आई सी ए आर से एक्रेडिटेड है, यहाँ पे साफ साफ बताया गया आपको, आई सी ए आर की भी यहाँ पे साइट पे मिल जाएगा इसके बारे में। तो आई सी ए आर एक्रेडिटेड प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, जिसमें आपकी पंद्रह percent seat, fifteen percent seat U G courses के लिए आई सी ए आर के थ्रू फिलअप होती हैं, पच्चीस परसेंट सीट आई सी ए आर की पी जी के थ्रू और पचहत्तर परसेंट सीट पोस्ट ग्रेजुएट की आई सी ए आर के थ्रू यहाँ पे फिलअप होती हैं। तो आई सी ए आर की सीट वेरियस कोर्सेज में अवेलेबल है जो यहाँ पे है, ठीक है। अब एन आर आई की बात करें तो एन आर आई की सीटें भी यहाँ पे N R I sponsor candidates के लिए फिफ्टी परसेंट सीट रिजर्व रहती है, रेगुलर सीट कैंडिडेट्स के लिए फिफ्टी परसेंट सीट है, कश्मीरी माइग्रेंट के लिए भी पंद्रह परसेंट सीट है, स्पेशल कैंडिडेट्स के लिए भी यहाँ पे दस पंद्रह परसेंट सीटें रिजर्व रहती हैं, ठीक है। कुछ चीज़ें हैं स्कॉलरशिप के लिए जो S C S T O B C minority general candidates जो उत्तर प्रदेश के, उनके लिए स्पेशली उनके एलिजिबल कैंडिडेट्स के लिए S C S T minority वालों को उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट द्वारा पर ईयर स्कॉलरशिप दी जाती है। यहाँ पे साफ साफ बताया गया, आप लोग इसको देख लीजिएगा। पर ईयर स्कॉलरशिप दी जाती है और ये स्कॉलरशिप आपको यू पी गवर्नमेंट द्वारा दी जाती है। एलिजिबल कैंडिडेट जो भी होते हैं फॉर्म अप्लाई करते हैं। इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए एप्लीकेशन फॉर्म में, caste certificate, domicile certificate, income certificate, ये तीन चीज़ें हैं स्पेशली स्कॉलरशिप के लिए। उसके बाद एडमिशन प्रोसीड्यूर क्या है, एंट्रेंस एग्जाम्स क्वालिफाई करने पर आपका काउंसलिंग होगा, काउंसलिंग के बाद आप यहाँ पे सिलेक्शन पाके एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। तो गाइज ये रही। और बात करते हैं साइंस ग्रुप के लिए सब्जेक्ट्स कोड क्या क्या हैं। तो ऑप्शनल सब्जेक्ट्स यहाँ पे जो आपका एंट्रेंस में आने वाली चीज़ है, ठीक है, एंट्रेंस में यू जी के लिए, तो यू जी में पहला दो सेक्शन में पेपर आता है, जिसमें कंपलसरी एक रहता है जनरल एप्टीट्यूड, वो सबको करना पड़ता है। वो सभी लोग जो twelfth P C M, P C B, P C M B से पास किए हों वो यहाँ पे जनरल एप्टीट्यूड क्वेश्चन कर सकते हैं, वो कंपलसरी है। उसके बाद सेकंड है एग्रीकल्चर में देखा जाए तो एग्रीकल्चर फॉर Arts, इसमें से कोई आपको एक क्वेश्चन, एक सब्जेक्ट चूज करना पड़ता है, जिसमें पहला है compulsory section general aptitude, second में एग्रीकल्चर सेक्शन में एग्रीकल्चर, ठीक है।
Audio Jungle.
इन तीन ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन करना पड़ता है आपको। तो गाइस जनरल एप्टीट्यूड के क्वेश्चन आते हैं यहाँ पे और एग्रीकल्चर के क्वेश्चन आते हैं, बस इतने ही दो क्वेश्चन आते हैं यूजी कोर्स के लिए। बात करते हैं पीजी कोर्स के लिए, जो एग्रीकल्चर के कोर्स है उसमें उसमें आपका तीन सेक्शन है, ठीक है। तीन सेक्शन में आपको एक जनरल एप्टीट्यूड क्वेश्चन, एक टीचिंग एप्टीट्यूड के और एक ऑप्शनल में एग्रीकल्चर रहता है, जो आपको पीजी जो एमएससी वगैरह के लिए एडमिशन लेते हैं उनको यहाँ पे देना पड़ता है। डेट ऑफ एंट्रेंस की बात करें तो तीस जून को ग्यारह नौ से ग्यारह बजे तक आपका एंट्रेंस होगा यूजी कोर्सेज के लिए। तीस जून को ही दो बजे से चार बजे तक आपका एंट्रेंस होगा पीजी कोर्सेज के लिए। एडमिट एडमिट कार्ड आपका अठारह जून से साइट्स पे अवेलेबल होगा, ठीक है। अठारह जून से आप लोग चेक कर लीजिएगा। एंट्रेंस टेस्ट रिजल्ट आपका एडमि एग्जाम के कुछ दिनों बाद ही सात जुलाई को पब्लिश हो जाएगा, ठीक है। सात जुलाई को आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। उसके बाद कुछ दिनों बाद से आपके वहाँ पे एडमिशन प्रोसेस, काउंसलिंग वगैरह स्टार्ट हो जाएगी। लास्ट डेट बारह जून है, तो बारह जून तक आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। सो गाइस ये रही पूरी इन्फॉर्मेशन, और अगर shuats से रिलेटेड आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप कॉन्टेक्ट कर सकते हो गाइस। यहाँ पर डायरेक्ट एडमिशन भी होता है। डायरेक्ट एडमिशन के लिए आप बाद में मैं आपको एक वीडियो, प्रॉपर वीडियो बनाऊंगा जिसमें आप लोग विदाउट एंट्रेंस कुछ यहाँ पे पैसे आपको ज़्यादा देने पड़ेंगे, उसके थ्रू यहाँ पे एडमिशन ले सकते हो। तो अगर आपका एडमिशन सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है और आप एडमिशन लेना चाहते हो डायरेक्ट, तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो, मैं आपको बाद में पूरी प्रोसेस समझा दूंगा। लेकिन अभी यहाँ पे एडमिशन का प्रोसेस चल रहा है। अगर आपको कोई भी दिक्कत हो टेलीग्राम ग्रुप पर ज्वाइन हो जाइएगा, वहाँ से आपको पूरी information A to Z official मिलती रहेगी गाइस। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में नई यूनिवर्सिटी के एडमिशन के साथ। तब तक के लिए आप सभी का दिन शुभ हो और वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।